अध्याय दो चाणक्य नीति। असत्य भाषण, साहस, माया, अति लालच, मूर्खता भारी। अपवित्र रहना, निर्दयता भी, ये पाती स्वभाव से नारी। भोजन संग में पाचन शक्ति, रतिशक्ति संग सुंदर त्रिया। धन के संग हो दान प्रवृत्ति, कठिन तप की ये प्रतिक्रिया। जिनकी पत्नी आज्ञाकारिणी और पुत्र हो वश में जिनका। संतुष्टि है प्राप्त धन से, स्वर्ग है वसता घर में उनका। पुत्र वही जो पितृभक्त हो, पोषण करने वाला पिता। मित्र वही है जो विश्वासी, पत्नी वही जो मन की सीता। बिगाड़े परोक्ष जो बंदा कर्म को, सुनाए प्रत्यक्ष जो मीठे बच्चन को। तजो ऐसी यारी विष अंदर भरा हो, घड़ा मुख पर जैसे अमृत धरा हो। मित्र हो या कुमित्र या कोई, न विश्वास कदापि करना। कुपित है होता मित्र मित्र से, गुप्त भेद कहता है मित्र के। मन की बात न प्रकट करना वाक्य वचन से, मंत्रणा करके भले ही उसकी पुष्टि करना। गुप्त ढंग से कार्य रूप में उसे बदलना, तभी सफलता पाता जन ए याद रखना। दुखदाई है मूर्ख मूर्खता, दुखदाई है घोर जवानी, दुखदाई है पर घर बसाना, कठिन कष्ट की कहे कहानी। मिलता मणि नहीं पर्वत सभी पर, मोती नहीं सभी गज मस्तक पर, साधु नहीं मिलते हर जगह पर, चंदन नहीं सभी वन के सतह पर। पुत्र सुपुत्र बनाने हेतु विविध उपाय ज्ञानी करते। शीलवान नीतिज्ञ पुत्र ही सदा कुल में पूजित होते। माता शत्रु बैरी पिता, जो नहीं देते शिशु को शिक्षा, सभा मध्य शिशु दिखे ऐसा, हंसों में बगुला के जैसा। शिशु बिगड़ते लाड़ प्यार से ताड़ना में बहुगुण है प्यारे। अत शिशु अथवा शिष्य को ताड़ना उत्तम नहीं दुलारे। श्लोक आधा आध में आधा। प्रतिदिन मनन उचित सर्वोत्तम। दान अध्ययन इत्यादि कर्म से प्रतिदिन सार्थक करना उत्तम। पत्नी वियोग कुनृप सेवा, सभा नीच की, ऋण की छाया, निर्धनता अनादर स्वजन से बिन अग्नि ए दाहे काया। बिन मंत्री नृप पर गृह कामिनी, बाग वृक्ष जो नदी के तट पर, शीघ्र नाश को पाते सब। कालग्रास बन जाते टूटकर। विद्या बल से विप्र है फलता, सेना के बल राजा चलता। धन के बल से वैश्य उछलता, सेवा के बल शूद्र है पलता। निर्धन राजा को जन त्यागे, वेश्या त्यागे निर्धन जन को। भोजन कर घर छोड़े अतिथि, पक्षी फलहीन पादप वन को। दक्षिणा ले पुरोहित तजते यजमान को। विद्यार्थी विद्या लेकर गुरु तजता जैसे।
दावानल से जंगल भस्म हो जाता है, जब दुखी मृग उस निर्जन वन को तजता वैसे। दुराचारी कुदृष्टि जन संग, बुरे जगह में बसता जो जन। दुर्जन से जो करे मित्रता, शीघ्र नाश को पाए ये जन। सेना से नृप शोभा पाते, मीठी बातों से व्यापारी। मित्रता जब जन हो बराबर। गृह की शोभा सुंदर नारी।